Free Fire में अगर तुम टॉपअप ना भी करते हो तब भी तुम प्रो प्लेयर कहलाओगे। अगर तुम हेडशॉट काफ़ी अच्छे मारते हो, क्लचेस काफ़ी अच्छे करते हो, वन we four कर लेते हो। लेकिन आजकल इतने सारे कैरेक्टर्स आ गए जिसके बाद कभी-कभी हम लोग भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा बेस्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन होगा हम लोग के लिए। तो आज मैं जो तुमको कैरेक्टर कॉम्बिनेशन बताने वाला हूँ ये होने वाला है हेडशॉट के लिए। तो ये कैरेक्टर कॉम्बिनेशन तुम्हारी बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है तुम्हारा Headshot Rate बढ़ाने के लिए। तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। तो सबसे पहला कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है सीएस रैंक मैच का, या फिर तुम सीएस लिमिटेड में जब किसी बहुत अच्छी टीम से वर्सेस लेते हो जिसमें जो प्लेयर्स होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा हेडशॉट मारते हैं, तो उनसे बचने के लिए और उनको हेडशॉट मारने के लिए ये कैरेक्टर कॉम्बिनेशन होने वाला है।
Double kill.
तो हम लोग के कैरेक्टर कॉम्बिनेशन का जो पहला कैरेक्टर होने वाला है वो एक एक्टिव स्किल होगा जो कि है क्रोनो। अब एक्टिव स्किल में क्रोनो रखने पे बहुत ज़्यादा फायदा है, मतलब कई जगह तुम ऐसे ऐसे हेडशॉट मार सकते हो जहाँ पे सामने वाला एनिमी कुछ भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि ध्यान से देखो मैं किस तरीके से पूरा कवर में रह के सामने वाले एनिमी को हेडशॉट मार रहा हूँ। तो यहाँ पे फायदा यही है कि तुम अगर ये ट्रिक यूज करते हो तो तुम एनिमी को बड़ी आसानी से हेडशॉट मार सकते हो, लेकिन Enemy तुमको हेडशॉट नहीं मार पाएगा।
Double kill.
तो क्रोनो के बाद जो दूसरा कैरेक्टर होने वाला है ना इस खतरनाक कैरेक्टर कॉम्बिनेशन के लिए, वो होने वाला है वुल्फ्रा। तो वुल्फ्रा लगाने के बाद जितने लोग तुम्हें देख रहे होंगे तुम्हारा हेडशॉट का डैमेज उतना ही ज्यादा बढ़ता जाएगा। और यहाँ ध्यान से देखो मुझे चार लोग स्पेक्टेट कर रहे हैं और एनिमी ने मुझे हेडशॉट मारा और मुझे कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन वही अगर मैं एनिमी को हेडशॉट मारूंगा तो उसका क्या हाल हुआ तुम लोग देख सकते हो।
First. First blood.
और जो हम लोग का अगला कैरेक्टर है इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन का, वो हम लोग की बहुत ज़्यादा हेल्प करता है स्पेशली आर्मर पेनिट्रेशन से बचने के लिए। अक्सर एनिमी बॉडी शॉट मार मार के हम लोग को खत्म कर देते हैं, लेकिन इसकी वजह से ऐसा नहीं होता है। और ये कैरेक्टर है जस्टिन बीबर यानी कि जे बीब्स। और ये सीक्रेट हेडशॉट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन मैं तुमको बता रहा हूँ जो जल्दी तुम्हें कोई नहीं बताता। इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन में जब जस्टिन बीबर वुल्फ्रा एक साथ मिल जाते हैं ना, तो सामने वाला एनिमी तुम्हें वन शॉट किल जल्दी नहीं कर पाएगा। और जो वो हेडशॉट मारने के लिए मौका चाहिए होता है ना, वो मौका तुमको मिलेगा। मुझे पता है बहुत सारे लोग के पास जस्टिन बीबर नहीं है, तो तुम लोग उसकी जगह पे एंड्रू भी यूज कर सकते हो, वो भी काफी अच्छा काम करेगा।
बात तो सही है। <laughs>
इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन की जो आखिरी कैरेक्टर है वो है केली। केली क्योंकि क्रोनो के साथ काफी ज्यादा जरूरी होती है, क्योंकि कभी-कभी हमको क्रोनो शील्ड के अंदर मूवमेंट दिखाना पड़ता है। तो सीएस रैंक और लिमिटेड कस्टम का तो यहाँ पे हो गया। अब अगला कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है अनलिमिटेड कस्टम के लिए। तो इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन में तुमको लेना है तात्सुया, लेना है मोको, मोको से तुमको कैरेक्टर को मार्क करना है और तात्सुया की स्पीड से तुमको रश करना है। साथ ही साथ Caroline और हयातो, ये कैरेक्टर कॉम्बिनेशन अगर तुम यूज करोगे ना अनलिमिटेड में तो तुम्हें एनिमी पकड़ नहीं पाएगा और तुम बड़ी आसानी से एनिमी को रश करके मार सकते हो।
First blood.
और जिनके पास तात्सुया कैरेक्टर नहीं है वो तात्सुया की जगह पे आलोक यूज कर सकते हैं, क्योंकि आलोक भी हम लोग को speed और साथ ही साथ हीलिंग भी देता है।
First blood.
तो जो लोग मेरा चैनल फॉलो करते हैं उनको पता है 2022 का बेस्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन जो स्नाइपर के लिए था उसमें मैं यूज करता था मारो, मोको, रफेल और साथ में वुकोंग। और जो मेरा करंट स्नाइपर कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है ना उसमें मैं मोको तक नहीं यूज करता हूं।
नहीं, मैं नहीं मानता।
तो स्नाइपर का Best Character Combination जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना, साथ में बेल आइकन दबा के उसको ऑल पे जरूर सेट कर लेना। तो अब ध्यान से देखो, मेरे सामने एक पूरी स्क्वाड आ चुकी है और मेरे पास जो कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है उसमें मैं यूज कर रहा हूँ आयरिस एक्टिव स्किल में। आयरिस कैरेक्टर ग्लू वॉल के पीछे जितने भी एनिमी होते हैं उनको मार कर देती है और इवन हम लोग उनको मार भी सकते हैं। इसके साथ डैमेज के लिए मैं यूज कर रहा हूँ मारो और हयातो। ये दो कैरेक्टर कॉम्बिनेशन इतने खतरनाक है, इनकी वजह से ग्लू वॉल के पीछे भी डैमेज काफी ज्यादा आता है और उसके साथ साथ वन शॉट किल के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। और क्योंकि मैं आयरिस यूज कर रहा हूं तो उससे एनिमी को यहाँ पे मैं टैग ऑलरेडी कर पा रहा हूं, तो मुझे मोको की उतनी जरूरत फील नहीं हुई। वैसे तो मुझे स्नाइपिंग के साथ मोको की काफी ज्यादा आदत थी, लेकिन जब ये कैरेक्टर कॉम्बिनेशन मैंने काफी ज्यादा टाइम के लिए यूज किया तो मुझे ये कैरेक्टर कॉम्बिनेशन ज्यादा पसंद आया। बाकी जिनके पास आयरिस है वो लोग इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन को यूज करके जरूर चेक करना और यहाँ पे कमेंट सेक्शन में आके मुझे जरूर बताना कि तुम लोग को ये कैरेक्टर कॉम्बिनेशन कैसा लगा। और जिनके पास आयरिस कैरेक्टर नहीं है वो आयरिस की जगह पे स्काइलर यूज कर सकते हो। स्काइलर आज भी उतना ही ओपी कैरेक्टर है, यकीन नहीं होता तो तुम्हारे सामने यहाँ पे वीडियो शो हो रही होगी, इस वीडियो पे क्लिक करो, जाके वीडियो देखो, फिर से तुम स्काइलर को पसंद करने लगोगे। और इसके नेक्स्ट पार्ट में मैं लूना और सेंटिनो का भी कैरेक्टर कॉम्बिनेशन बताऊंगा।
तेरे को क्या लगता था कि नहीं लौटेंगे? गलत।